हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम गौरव है। दोस्तों UPSI lover YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि मेडिकल के लिए हमको कौन-कौन से document की ज़रूरत पड़ेगी, वो भी हम विद प्रूफ के देखेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। दोस्तों सबसे पहला प्रश्न ये आता है कि जो मेडिकल के जो admit card है वो ऑनलाइन आएंगे या बाय पोस्ट आएंगे या कैसे आएंगे। दोस्तों आपको बता दूं, जो मेडिकल के admit card है आपके जो थाना आपने उसमें लगाया था फॉर्म में, वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। आपको कॉल करके वो इन्फॉर्म कर देंगे कि भाई आपके admit card आ गए, यहाँ से ले जाइए। दोस्तों यदि आपका मतलब कि जो नंबर है वो आपने फॉर्म में लगाता है वो यदि बंद है तो आपको क्या करना है, जब भी admit card आएंगे आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हम आपको सबसे पहले बता देंगे कि अब admit card आपके थानों में पहुंच सके हैं और आप खुद अब उस अपने थाने में जाकर संपर्क करें और वहां पर अपना जो नंबर है वहां पर अपडेट करा दें कि सर हमारा ऐसे ऐसे fireman या jailwarder में हुआ है, यदि admit card आए इस नाम से तो हमको कॉल कर देना। दोस्तों ये प्रोसेस होती है, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों जो भाई हमारे अदर स्टेट के हैं तो उनके जो admit card हैं वो सीमावर्ती ज़िले होते हैं ना, जैसे उनमें आते हैं जो उनके सीमावर्ती ज़िले होते हैं यूपी के, ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों ये तो हुई आपके admit card की बात, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं document की, ठीक है फ्रेंड्स। जो मेडिकल में document क्या क्या चाहिए दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो मेडिकल में जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट वगैरह ये चाहिए और जो भी document है आगे हम बात करेंगे। दोस्तों पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं चरित्र सत्यापन हेतु जनपद स्तर से की जाने वाली कार्रवाई, क्योंकि दोस्तों चरित्र सत्यापन ये भी चाहिए, ये मेडिकल में ये document ये भी चाहिए, इसलिए आपको इसके बारे में बता रहा हूँ। एक राजपत्रित अधिकारी को नोडल अधिकारी नियुक्त किया जाना, यदि एक से अधिक जनपद आवंटित है तो प्रत्येक जनपद के लिए एक टीम का गठन किया जाना। अभ्यर्थीगण से प्राप्त किए जाने अब जाने वाले अभिलेख, मतलब कि जो कैंडिडेट्स हैं उनको कौन कौन से document लाने होंगे, ये विद प्रूफ को आपको only UPSI lover YouTube channel दिखा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों सबसे पहले दोस्तों प्रवेश पत्र की छाया प्रति, प्रवेश पत्र कौन सा, मेडिकल का admit card जो कि आपको थाने से प्राप्त होगा, ठीक है दोस्तों। नंबर तीन, दस रुपये के नॉन जुडिशियल स्टाम्प पर शपथ पत्र। दोस्तों जैसा कि आपने कभी भी इंडियन आर्मी की जीडी वगैरह की यदि भर्ती देखी होगी तो जहां आपको वो एफिडेविट बनवाना पड़ता था ना, वो सत्तर रुपये मात्र लगते थे, अब इतने लगते होंगे, सौ रुपये लगते होंगे। तो उसमें यही है, इस बात का शपथ पत्र होता है कि मेरे पास, मेरे ऊपर कोई भी केस नहीं है, ना ही मेरे को कोई गिरफ्तार किया गया है कभी भी, तो उस प्रकार का शपथ पत्र होता है। इसको वकील नोटरी वाले जो होते हैं ना, कस्बे वगैरह में होते हैं, जो वकील के ऑफिस होते हैं, वहीं से आपका काम हो जाएगा। आपको तहसील भी अगर जाना चाहो तो वहाँ से भी हो जाएगा, वरना आपके शहर में से ये काम हो जाता है। सत्तर अस्सी रुपये इसमें लगते हैं जुडिशियल सर्टिफिकेट में, स्टाम्प पेपर होता है दस रुपये वाला, ठीक है दोस्तों।
और दोस्तों चौथे नंबर पर अंतिम शिक्षा प्राप्ति के शिक्षण संस्थान के प्रमुख प्रधानाचार्य का चरित्र प्रमाण पत्र। जैसे दोस्तों आपका जो फाइनल आपने मतलब अधिकतम आपकी जो एजुकेशन है वो बीएससी है, ठीक है, बीएससी है, तो जहाँ से आपने बीएससी करी उस कॉलेज से, वहाँ से आपका चरित्र प्रमाण पत्र उसका जो प्रिंसिपल है वो बना के देगा। और यदि आपने बारहवीं अधिकतम की है तो आपका जो बारहवीं का चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो जो भी स्कूल है वो आपको चरित्र प्रमाण पत्र बना कर देगा और वो ही चल जाएगा, ठीक है दोस्तों। पाँच पाँच नंबर दो संभ्रांत व्यक्ति द्वारा प्रदत्त चरित्र प्रमाण पत्र। दोस्तों इसमें आपको मैं ये बता दूं, आपको तीन चरित्र प्रमाण पत्र लाने की ज़रूरत है, जो कि आपको ये बात किसी ने नहीं बताई, मैं बता रहा हूँ दोस्तों। एक तो हो गया आपका प्रिंसिपल द्वारा, दूसरा हो गया यदि आपका कोई ग्राम प्रधान है उसके द्वारा, और तीसरा होता है गजेटेड ऑफिसर द्वारा, जो कि हो सकता है गजेटेड ऑफिसर सरकारी जो डॉक्टर होता है, और दोस्तों तुम्हारे एल आई सी वगैरह के भी होते हैं। और जो गजेटेड ऑफिसर में आप बहुत आते हैं, आप खुद जानते हो, जैसे आप डीवी ने जहाँ से आपको कराया था आप ऐसे भी करा सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। और पर्याप्त संख्या में पासपोर्ट साइज फोटो, दस फोटो ले जाना तुम भाई, दस बहुत होते हैं, ये इतने लगेंगे नहीं, लेकिन आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम बता रहे हैं हम, ठीक है फ्रेंड्स। आपको चरित्र सत्यापन की एकदम डिटेल समझ में आ गई होगी, ऐसी वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगी दोस्तों, देख लेना भले, ठीक है। ये आपका जो नोटिफिकेशन है उसमें से लिया गया है ये। अब दोस्तों मेडिकल के लिए जरूरी डॉक्यूमेंट्स, दसवीं की मार्कशीट भैया ओरिजिनल होनी चाहिए और इसकी दो टू कॉपी हो, क्योंकि लगेगी तो एक वहाँ, तो आप दो लेके जाना, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप जानते हो आपके जो डीवी में फाइल बनी थी सेम अब ऐसी फाइल बनेगी, फाइनल फाइल रहेगी वो, जो कि लखनऊ में जो भर्ती बोर्ड होता है वहाँ पर सुरक्षित रखी जाती है और निदेशालय होता है, यहाँ पर भी एक फाइल बनेगी। बारहवीं की मार्कशीट ओरिजिनल, दोस्तों जिन्होंने 2011 से पहले मतलब दसवीं और बारहवीं की है तो उनका जो वो होता है ना, क्या बोलते हैं उसको, सनद होती है, हाँ उसको उनको सनद भी ज़रूरी होगी उनके लिए, मतलब सनद कंपलसरी होगी। जिन्होंने 2011 के बाद दसवीं और बारहवीं की है उनको सनद की कोई ज़रूरत नहीं है, केवल मार्कशीट की ज़रूरत होगी, ठीक है फ्रेंड्स। और जाति प्रमाण पत्र दोस्तों जो भी आपने फॉर्म फिर जो फॉर्म आपने फिल किया था 2018 में, तो वही जो आपका डीवी में था वही आपको जाति चाहिए दोस्तों। ये नहीं कि आप नहीं बनवा के दो, नई की कोई ज़रूरत नहीं है, बस वही चाहिए, वही चलेगी, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसे ही निवास प्रमाण पत्र होता है वो ओल्ड ही चाहिए, नई की आपको कोई ज़रूरत नहीं, पुरानी ही चलेगी। और जो जाति जो हमारे जनरल वाले उनको तो ज़रूरत है ही नहीं प्लस में, ठीक है फ्रेंड्स। और आप Aadhaar card, PAN card, DL इनमें से कोई भी एक जो है पहचान पत्र साथ में ला सकते हो। चरित्र प्रमाण पत्र के बारे में मैंने आपको बता दिया, तीन तीन चरित्र प्रमाण पत्र आपके बनेंगे। प्लस में जो एफिडेविट है वो लगेगा दस रुपये का स्टाम्प वाला, सत्तर सत्तर अस्सी रुपये बनता है एफिडेविट, और दस फोटो। दोस्तों ये आपकी प्रोसेस होती है मेडिकल की। दोस्तों यही डॉक्यूमेंट्स हैं जो मेडिकल में लगाए जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स।
दोस्तों आपकी एक कन्फ्यूज़न और मैं दूर कर देता हूँ, आपको यहाँ पे कन्फ्यूज़न हो सकती है। जैसा कि पॉइंट नंबर चार में देखिए, अंतिम शिक्षा प्राप्ति के शिक्षण संस्थान के प्रमुख प्रधानाचार्य का चरित्र प्रमाण पत्र। दोस्तों जैसे यदि आपने भैया जो अपनी भाई इसमें एलिजिबिलिटी तो बारह पास की है, ठीक है, और आपने कर रखी है ग्रेजुएशन, तो यदि आपने मतलब कि जो फॉर्म होगा उसमें आपने जो अंतिम शिक्षा लिख दी ग्रेजुएशन और आपने लगा दिया बारहवीं के जो पास का चरित्र प्रमाण पत्र जो प्रिंसिपल है वहाँ से, तो वो ऐसे नहीं चलेगा। जो आप फॉर्म में लिखो कि भाई आपकी जो हायर एजुकेशन वो ट्वेल्थ है, तो चरित्र प्रमाण पत्र भी ट्वेल्थ का ही चाहिए जहाँ से आपने ट्वेल्थ पास करी है। यदि आप अपनी हायर एजुकेशन ग्रेजुएशन लिखते हैं तो आपको भी कैरेक्टर सर्टिफिकेट उसी प्रिंसिपल का चाहिए जिस कॉलेज से आपने ग्रेजुएशन की है। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ठीक है दोस्तों। चरित्र प्रमाण पत्र ये तीन बनेंगे आपको, ये बिल्कुल हमेशा दिमाग में रखना है। और ये आपका एफिडेविट है। एफिडेविट दोस्तों इसमें आपको बिल्कुल ज़्यादा कुछ है नहीं, बस यही है एफिडेविट के अंदर ये होगा कि मतलब कि आप नोटरी होते हैं ना जो कस्बे में मिल जाते हैं, कस्बे में हो कोई टाउन हो, छोटा शहर हो, वरना तहसील में तो मिल ही जाते हैं। इसमें ये तीन चार बातें लिखी रहती हैं कि भाई हाँ मेरा नाम गौरव है, मेरे पास कोई भी एफआईआर या कोई अपराध है, मैं किसी भी राजनीतिक पार्टी या किसी राष्ट्रीय विषय के मतलब उससे नहीं जुड़ा हूँ, ना ही जुड़ा था ना हूँ फिलहाल में। ऐसी दो चीज दो तीन बातें उसमें लिखी हुई होती हैं, जैसे कि मैंने अभी शादी नहीं की है और मेरी एक से ज़्यादा दो पत्नी नहीं है। इस प्रकार से थोड़ा प्रारूप सा होता है दोस्तों। अगर आप कहोगे तो प्रारूप भी आपको दे देंगे, वरना उसकी कोई ज़रूरत है नहीं। बस आपको एफिडेविट वहाँ जाके बोल देना जी ऐसे ऐसे उत्तर प्रदेश पुलिस में यहाँ सिलेक्शन हुआ है तो हमको एफिडेविट बनवाना है, वो सत्तर से अस्सी रुपये में बन जाएगा। और दूसरा आपका चरित्र प्रमाण पत्र दोस्तों ये आपको ज़रूर बनवाना है। दोस्तों इनसे होता तो कुछ नहीं है, लेकिन दिक्कत फिर बड़ी आ जाती है, वो एंड टाइम पे यार इंसान ज़्यादा परेशान हो जाता है, मेडिकल इधर चल रहा है उधर फिर ये होता तो बड़ी परेशानी हो जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। और हमारे कुछ साथी बोलते हैं कि भाई पुलिस वेरिफिकेशन पहले होगा या मेडिकल। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो मेडिकल है ये पहले होगा और ये साथ साथ भी हो सकते हैं, लेकिन वेरिफिकेशन बाद में ही होगा हुआ तो, वरना पुलिस वेरिफिकेशन और मेडिकल साथ में हो सकते हैं। और दोस्तों आपकी जो अभी खबर निकल के आ रही है वो नियुक्ति आपकी जल्द से जल्द आपको दे दी जाएगी, इसलिए आप निश्चिंत रहें अपने घर वालों के साथ जो पल हैं इनको बताइए दोस्तों, ठीक है फ्रेंड्स। और ये ये दोस्तों जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है फ्रेंड्स। उत्तर प्रदेश पुलिस आपकी सेवा में सदैव तत्पर। जय हिंद।